चाहे आपकी नवरात्रि में कोई भी माने आपकी विधि गड़बड़ हो गई या आपको नहीं समझ में आ रहा कि कैसे माता को क्या चढ़ाऊं, मैं क्या पूजा करूं, तो माता को प्रसन्न करने के लिए, चाहे दुनिया में कोई आपके ऊपर कितने भी बड़े टोने टोटके कर रहा है, माता को प्रसन्न करने के लिए ये वाला उपाय आप कर सकते हैं। एक बेलपत्र लें और उस बेलपत्र पर जो ऊपरी हिस्सा है, उसका जो सीधा वाला हिस्सा है, उसके ऊपर सिंदूर लगाएं। और सिंदूर लगा करके, सिंदूर कैसा हो, उसमें थोड़ा सा सिंदूर में हल्का ऐसे घी मिला लें और जैसे, और उसके ऊपर बेलपत्र के ऊपर लगा करके, सिंदूर वो नहीं हो जो हनुमान जी को चढ़ता है वो वाला नहीं, बल्कि वो जो रोली के रूप में, सिंदूर के रूप में ये लाल वाला जो तिलक में लगता है वो वाला, चोला वाला सिंदूर नहीं लिया जाता, जो लाल वाला सिंदूर है जो मैयाएं मांग में भरती हैं वो वाला लिया जाता है। और उसको बेलपत्र का जो चिकना वाला हिस्सा रहता है, ऊपर सीधा पत्ते का जो हिस्सा है, उस तीनों पत्तों पर उस सिंदूर को लगा करके उसे माता की तस्वीर पर इस प्रकार, जैसे आप पिंडी पर, शिवलिंग पर बेलपत्र चढ़ाते हैं, तो उसी प्रकार बिल्कुल माता की जो तस्वीर मूर्ति आपने नवरात्रि में स्थापित करी है उस पर आप चढ़ाएं। आप किसी भी दिन चढ़ा सकते हैं और अगर पूरे नौ दिन नहीं चढ़ा पाए तो अंतिम दिन जब माता की हवन से पहले पूजा करते हैं उस समय आप समर्पित करिए। नहीं तो नवरात्रि के जिस भी दिन आपको यह सुविधा संभव हो उसी दिन आप यह उपाय करिए माता को प्रसन्न करने के लिए। ये एक बहुत सुंदर प्रयोग है जो शायद आपको सब प्रकार की बाधाओं से, सब प्रकार की विपत्तियों से बचा लेने के लिए मान्य है।